गंडापुर्टा गंडारा गंडापुर्टा गंडारा एक नम्री कलाकार है नामी है नोटन की बाज बड़े बड़े सपने वो देखे जाने माने गाओं समाज कितना भी हो जाए नाम बने नहीं विध्या बिनकाम कितना भी हो जाए नाम बने नहीं विध्या बिनकाम बेटा है भई गंडाराम पूंजानी साफ अभी आप जो फिल्म बना रहें उसमें गंगाराम के लिए कोई रोल निकालिये ना छोटा मोटरोल हो तो मेरे लिए भी अभी तो एक दम सुरुआत है हमको सुरुई से रख लीजे ना हम अपनी एक्टिंग से आपके एकदम खुश कर देंगे तुम थोड़ा सा भाइनास का बंदू बस कर दो तौका फिल्म काम करने के लिए पैसा भी दिया जाता है अरे नहीं दोस्त यह टटपूंज प्रोडिसर था हम भी हीरो बनने आये थे दस साल हो गया हमें तीसरे दर्जे में ही लटक रहे हैं अरे हम तो कितने लोगों के एक्टिंग सिखा दिये कहीं तो आपको भी सिखा दे और उदर भरती होने के लिए पढ़ाई लिकाई जरूरी है आपन साला ठैरे अंगूर्ठा चाफ तो आप नोटंकी के बाश्या हैं इसलिए फिल्मों में हीरो बनने आये हैं एक तो उसे पढ़ाई करनी ही करनी है और अगर जरा भी लापरवाही की तो उसे भी सजा मिलेगी बोलो मंजूर है मंजूर सब कुछ मंजूर जो आप कहेंगी सब मंजूर है दीदी गंगाराम क्या इस उम्र में पढ़ाई अब देखने की चीज है नहाने की नहीं है करूंगा आगे आगे का लिखाए यहां पहुंचने का समचार देना तो अब लिख दें सब ठीक ठाक है आपका गंगाराम नहीं यह न लिखो यह लिखो कि अभी तक सब ठीक ठाक चलना है आगे आगे जैसा जैसा जो होता रहेगा हम खबर करते रहेंगे अरे जुट क्यों बोलते हो दोस्त हमारे बाबुजी तुमारे वापस जाने के टिकेट घड़ी कठ़ा रहे ह। अरुक्त फिर यह ना लिखना भाई यह लिख मैं अब कल पोस्ट कर दें का यह हो गया अभर लिखो आप किस और माय को आच्छ ठीक पहुंच की माई को गंगा-राम का चरन च़्ूणा पहुंच एप माई को गंगा-राम का जाए पहुंच हम के लग भाउजी के हिया ठीक थाक से हैं ठीक थाक से हैं और और हम लोग हमारा सब लोग यहां खूब मदद कर रहा है हमारा सब खूब मदद कर रहे हैं खास दोर पर रामिलन भाई यह तो बहुत ही ज्यादा हमारा ख्याल लगते हैं वो मदद करते हैं ऐसे लिख दो हां कि का आगे है कल सोच के लिखने यह जूट के लिए क्या सोचना है जैसे गुरु जी खथ में लिए ते वैसे यह भी लिखेंगे नहीं है नहीं लेकस क्यों हमाई से जूट नहीं बोलते हैं अरे परता की अरस्थ और एक सामान कहा गया हो पर आज केहां चला गया आया और आज अमरे दाड़ी बनाए कि सामान कर गया नने हम्रा सामान नहीं मिलता है दाड़ी बनाने की इसलिए पूछ रहे अब प्यारे को दाड़ी मुझ है जो बनाएगा अब जहां राखे ते वहीं न होगा खोज यह ठीक से अरे खोज लिए अंधरा नहीं है कि सुझवे नहीं करेगा अरे सामान घर से कायाब हो जाता है और किसी को पता नहीं चलता अब काउन रोज दाड़ी बनाना जरूरी है कि आज भी बनानी पड़ेगी है हम खौज के देख देंगे कल बना आएगा वाहरे हमरी घरवाली है जानती रही है कि आज सोमार है और सोमार के सोमार हम दाड़ी बनाते हैं जल्दी से दाड़ी बनाके हम काम पे जाएंगे लेकि कर दाड़ी बना रहे हैंने का है गिसा करते हैं आज पास कोई अध्यᵉन बन वांते तो हम खारी दो हाय फिल में काम तो मिलें दीजे है लाब रुजदो बाबा मरेगा तो बाइल भीकेगा अरे तो पहले करने दिए खतम उसके बाद अरे हमको काम पर जाना है देरी हो जाएगी तो ऐसे कहिए ना किक देरी हो जाएगी लीजे पहले आपी सुम्मार ही दाड़ी बनाते हैं हां आणा हम्रा अंगोचा कहां गया फी घर में कुनों भूत है का कि एक चीज़ कोज़ो दूसरा गयब हो जाता है अब कहा हुआ जी अरे हम्रा अंगोचा नहीं मिल रहा है जब सिन ऐ लिए फिलिमवाला यह ँएँ आये हैना तब से कुनो भूत का खेला चल रा हमरे घर मां और ये भूत का नाही आपके गुस्टा का खेला है हमरे नईयर का आदमी आपको फूटी आख नहीं भाता सौंख़ांते जी अरे हदो अरे हमरे अंगोच्छा के बीच में तो आरे नईयर का हाथ से खुज गय अरे हमको नहाने जाना है तो अंगोचा नहीं खोजेंगे का तापाई के कंधे पर ना रखित है अपनी लापरवाई का दोस्त दूसरा का माथा पर धेरो हम खोशते हैं अब यहाँ नहीं है जी साहिद गंगा भाया लेके नहाने चले गए है का हमरे अंगोचा लेके नहाने चला गया अब हमरे घर में हमरी यह दूर्दसा अब तो काम में जाने में आओ देरी हो जाएगी तो हम मांग लाते हैं अंगोचा अब कहा है अकिल नहीं है का एक जवान आदमी नहा रहा है और तू अंगोचा मांगने चाएगी है जा अपना काम कर जा गंगा भाई यह को कुछ नहीं कहेंगे कुछ नहीं कहेंगे सिर्फ उसका सामान उठाएके बाहर फेग देंगे और कहेंगे कि जाओ दूसरा बंदोबस कर लो गुस्सा में आपकी अक्कल मारी जाती है जी गंगा भाई यह कहीं नहीं जाएगा अब है तो गाव में आपकी नाग कटेगी हमें कोई कुछ नहीं कहेगा यहीं तो मुंबई में हैं और हमरी नाग गाव में देखते हैं ससुर के नाती को मन फुला फुला फेरे जगत में कहीं कैसा नाता है गंगाराम कहा है अरे इंकाना बंकरो बात सुनाओ कहा है और हमरा अंगोचा कहा है रे अंगा उच्छा यूता हम लपेटा हुआ है यह देखे अरे ससुर के नातियां उच्छा नहीं लपेटिया हो हमरी जिन्दगी लपेट लिया है जिन्दगी कैसे लपेटेंगे जो लपेटने का चीज़ा वो लपेटेंगे कैसा नातारे बाह एकदम जैसे गाउं में बैटकर खाए रहे हैं एकदम वही सवादमान माफिक तरकारी एकदम लाजवाब काहरा मिलन भहिया भावजी के हाथ के बनाए खाने का जबाब ही नहीं है बहुत बढ़िया होना है देखो लो आउर तरकारी लो तुमको बहुत पसंद बढ़ भावजी पसंद पढ़ गई है तो भावजी कहां के साब कुछ पसंद रहे है लीजिए आप में बस बस पेट भर गया है तो भात लो जी कह दियाना ना थोड़ा थोड़ा हमारा पेट पेट है कंगा राम की तरह नाथ नहीं है उद्धर ही भरो भरो दरी एकदम ठीक बोले प्रामिलन भाईया सहीरी पेट कठाउती और गमाई पेट ना तब ठीक है अभी तरह शुरू आथा लावदेवाजी देव कि अधर प्रक्रे गंगाराम को बंबई घुमाला नहीं तो गाउं जाके कहेगा कि बंबई भी नहीं गुमाये तो तो ठीक है पर गाव वापस जाने वाली बात कहा से आ गई जी अरे मा वह जब जाएंगे तब की बात है बाबुजी घुमाने वास टे पैसे कली दिया ना वो तो कल ही खतम हो गया अरे छोड़ो ना प्यार है घूमना पिनना कोनो जरूरी है का का इना रामिलन भाईया आज घर में बैटके भावजी से पतिया आएंगे अब आप भी काम पर जाएंगे देरी नहीं हो रही का आँ जा रहे हैं पुलवा भया है का घर में हाई रहे अरे आवा आवा रामिलन इदको आजकल हमरा रोज एक्सेंशन चल रहा है इसलिए तोरे घर नहीं आ पाए तुमको यहीं बुलाई है बुरा मत मानी हो अरे का बात ह बात घर आप उन शूद्यूक के काम निख लेंगे और ट्यूटीर को सब्सक्राइब कर लेना अब साथ चलो रास्ते में तुमको घर दिखाए देंगे फिर अपनी शूटिंग बेचले जाएंगे वागवान हम जारे रहें दर्वाजा बंद कर लेना चलो दूठो तो आज का काम करेंगे करे या ना करें लेकिन शाम को पैसे का हिसाब तुमी को देना पड़ेगा सोच लो अरो तू समझा नहीं या वो पैसे वाइसा का बात नहीं है फिलम वाले काम के लिए कहीं चलना होगा कि नहीं भूँ तो है जब वो नहीं है तो घुमने चलते हैं बाबुजी के बाद भी रहा जाएगी ठीक है चलो आउ मुन्ना भाई आउ का बात है को नो खास मीटिंग है का है आज आज ऐना खास मीटिंग के वास्ते तो जा रहे हैं एक रदूर्निंग रोल के लिए बोलाया है। कौन बोलाया मुना भाई? सुभास गई। आम सुभाइी उसका मेशा हायाता। बाप्रे, सुभास गई। कह こう बाप्रे बोलता है। ऐसे परडूसर का देली मेशा आता हैं अपन के पास। हाँ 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 लेकिन काम नहीं मिलता आज हमरे हाथ के पान खाके जाओ देखो काम जरूर मिलेगा थैंक्यू चवरसिया भाई तुम्हीं तो एक हो जो एक आर्टिस की कदर समझते हो अब तुबास घई को मुन्ना भाई यह सा अर्टिस किदर मिलेगा क्यों हीरो भाई तुम्हीं इधर ही पान खाने का तुम्हारे वास्ते वाइट ठीक रहेगा जो मुन्ना भाई अरे कैसा अनारी के माफिक लल्लू बनके बैट आए देख अरे ऐसे गेटप में कभी फिल मिलती है क्या अरे मुन्ना भाई की तरह समार्ट बन समार्ट तब चेह यह कुछ उची चीज बोल गया अपन के उपर से गुजर गया अपन जाता है कि बहुत शठीक जबाद दिये मुन्ना भाई को अरे यह एक नंबर का बंडल वाज है रोज किसी प्रोडूसर का नाम लेकर पान उधार खाके जाता है और खारी हात लौटता है यहीं दस सालों से सुन रहा हूं उसका राज नगा दर कल उधार का भोट काहीं नहीं लगा देते उधार देकर धंदा चौपट करवाएंगे का अरे काता तो है भाई कि फिलिम में काम मिल जाएगा तो पिछले दस सालों का उधार एकी साथ में चुकता कर दूंगा रे भूल जाओ ना ही फिल्म मिलने वाला है ना ही तुमारा उधार चुकता होगा अब का करें गाव घर का आत्मी है ना भी तो नहीं करते बनता है अब देगा देगा नहीं देगा तो सोचू का मंदर हमने दान कर दिया अरे भाई दो पांड लगाना और एक सिग्रेट और प्यारे कैसे हो मैं ठ को कहा था कि सुभाज गई ने इसको अपने फिल्म में काम करने के लिए भुलाया याद आया अभी शूरू होने वाला है गंगा भई आप उनको भूलना नहीं का और शूटिंग पर जरूर बुलाना और तुम लोग इधर का कर रहे हैं ऐसे जारे घूमने फिने निकले थे लो भईया पाट और ये लो शुग्रे पैसा देदो अरे घुमना ये तो उदर जाओ मंदिर में किसी फिल्म की शूटिंग हो रही है सुभाज गई वाली फिल्म का रेफ्रेंस देके काम की बात करवालो समझे अच्छा मैं चलता हूँ हूँ ये शुभाज गई वाली बात तो फीचे पड़ गई तो जूट बलने का जूरूत पड़ गया था ठीक है अपने ही बोलेंगे अच्छ अब कान पगने जूरूत नहीं है वह बल गया था शूटिंग देखना है चल शूटिंग देखते हैं चलो आक्शन हे माता तेरी लिला महान है आज मैं तुझ से अपनी मनोकामना पूरी होने की भीक मांगने आया हूँ जीवन में सारी इच्छाओं की बली चढ़ा कर काट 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 टायलोक्स में ज़रा फिलिंग्स लाओ थंडा थंडा सा लग रहा है कमान वंस मोर साथ कैमरा एक्शन हे माता तेरी लिला महान है आज मैं तुझ से अपनी मनोकामना पूरी होने की भीक मांगने आया हूँ जीवन में सारी इच्छाओं की बली चढ़ा कर आज में तेरे द्वार आया हूँ माता मेरे इच्छा पूरी कर दे हैं काइट चलो ठीक है एक और लेते हैं कि स्टार्ट साउंड कैमरा एक्शन हे माता तेरी लिला महान है आज मैं तुझ से अपनी मनोकामना पूरी होने की भीक मांगने आया हूँ कि अपनी मनोकामना पूरी होने की भीक मांगने आया हूँ मैं रामिलम भाया को बता देना चाहता हूँ कि मैं कुछ करके दम लूँगा इसलिए जल्दी से मुझे फिल्मों काम दिलवा दो माता नहीं तो मेरी बड़ी बेचती हो जाएगी कि क्या हुआ का खोगे दोस्त अब डारेटर खाली बैटा है यह मोका अच्छा है जाके उससे अपनी काम की बात करने का चलो कार में ट्रैविलिंग का एक शौट बाकी है तो अधिरिक्टर साम क्या है यह गंगा राम है बहुत अच्छा आपिस्ट है अगर आपके फिल्म में कोई अच्छा रोल हो तो इनको अभी कोई हमारे फिल्म में रोल नहीं है अगर छोटा मोटा रोल निकला तो मेरे तो तुम्हेक्टरों तुम्हारा नाम क्या है गंगा रहूं इंट्रेस्टिंग कभी फिल्मों में काम किया नहीं फिल्म में तुम्हारे अंदर अभी बहुत कमी है जाकर किसी स्कूल में करें एक्टिंग और ने कमी है कुच लोग बाउन एक्टर और बनाया जा? तुम्हें देखकर ऐसा लगता है कि तुम्हें बनाने की जरूरतै कब लेकिन सुझाओ के लिए धन्यवाद मेरा भी एक सुझाओ है क्या आपने भी एक कमी है आपको अच्छा एक्टर के पैचान नहीं है चलो दोस्त साला ये एसिस्टर चला था अपने को मामा बनाने नहीं दोस्त हो सकता है वो सच कह रहा हो कल मुन्ना भाई भी यही कह रहे थे कि इंसान को अक्सर अपनी कमजोरी नजर नहीं आती एक काम करते न चलकर कोई एक्टिंग स्कूल में बात करते हैं ठीक है अब तुम्हारे इच् अपने करते हैं फिल्मा डॉस्तम चप्सार है मिलने के वाज़ाए था मैं इसका क्या हुआ अपने करते हैं अरे भाई मीटिंग भी चानि और फिर सूटिंग नहीं तो experience ब्रहें अच्छं आप किसी अच्छा एक्टिंग स्कूल का पता बता सकते हैं अप उन तो तुम को पहले ही बोला था लेकिन तुम एक्टिंग स्कूल के बारे में काहे को पुछ रहा है काहे कि हमको एक असिस्टेंट डिरेक्टर मिला था पूसने चाह कि पहले किसी एक्टंग के शौuh ह Channel Key कि उसके काम मिलेगा बिल्कुल ठीक बोल रहा था अब तुम आध अंदर पहुत कमी है तुम किसी देवनंड इस्डाइल एक्टिंगी स्कूल में जाओ और वहां एक्टिंग सीखो वहां से लड़के निकलते ही देवनांद बन जाते हैं बनेगी पान खिलाओ लो भी आखाओ अ was a good morning sir good morning क्या तुमने फोन किया था जी बैठो बोलो क्या बात है सार्ण आपके एक्टिंग स्कोल में भरती होने के लिए क्या क्या क्रता है हमारा फर्म बरना पड़ता है और चार मेने के इस कोर्स की फिये सिर्फ 20,000 रुपए हैं और हां कैंडिडेट कम से कम 12 वी पास होना चाहिए तो बोलो किसे जोइन करना है उका है कि हमको भरती होना है तुम्हें हां कि खैर ये फर्म लेके जाओ और 20,000 रुपए लेके आओ नहीं वो कहें किया बात हैं मैं पड़े लिखे नहीं है क्या है तुम अनपड़ हो अच्छा अच्छा 20,000 है नहीं वो भी नहीं है तो फिर भागो यहां से नवी द्यान धन चले आया एक्टर बनने हैं का सोच रहे दोस्त प्यारे एब बात बताओ अगर हम पढ़ना लिखना चाहें तो नहीं सीख सकते का अगर तो मैंन से पढ़ो यह तो क्यों नहीं अरे तो हम खूब मैंने करेंगे ना अब पढ़ना लिखकर जाएंगा तब कुंतिया तो देख कर खुस हो जाएगी और रह कुछ जटक के कुछ मतक के आप सबको पटक के क्या क्या को बोल रहा है अगले में रोल भी नहीं मिलेगा आईए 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 साहिबान कददान नमस्कार सच्रियक कर वरकम स्लाम वालेकुम आईए और देखिए कुछ अनोखे रंग जिन्दगी के अंचाहे धंग सच्चाईयों को समझाता हमारा ये नाटर करो पढ़ाई जिनो नाई आई सुनिये सुनाते हैं आप कोई किस्टा जो है आपकी जिंदगी का सिस्टा एक था ना पड़ और एक था भापर अब देखिए नापर का क्या हाल औरक और फार ने कियाक्र कमान तो रहाभिया ना पड़ ता यह रहे लाला जी राम और लालजी लांग घराः लाम राम बेती कि शादी के वास्ते रुप्या उध्वार चाहिए फचल पर आहिसेतो नहीं चंग Singer a love ilольно-ॉ which a notionा चलिक कर चाहा था मैं अनपर आदमी दस्कत करने को ना कहो थीक है ठीक है भाया रुपिया कितना चाहिए पच्छी सजार बीसजार रुपिया चले तो ठीक है तुम अभी जा भाया कागज तैयार कराओं फिर तेरा काम बना तो फिर मैं जाओ और अभी लोट के आओं अनपर गमार है बढ़ा के लिख दिया कितना लिख दू पचास लिख दू पचास और ब्याज ब्याज कुछ भी बढ़ा के लिख दू आज साथ लिख दू चलेगा अब अब आपड़ा आगे वहां लांग उठाला है यहां अरे हाथ ले लोग अब यहां हां यह तरह पैसा और यह तो आर्ट रसीद चल रसीदिया ना हाचल जयराम जी कि यह आई ये लाला के घर से निकला ना पड़ और रास्ते में उसको मिल गया हापर अरे हापर वही आज सिर्वाद है तो बाल में कैसे हैं पेटी कि साथी कर रहे है हाँ ने इधा मिला ना और ने कब और चापी ज़खा पूरा तेज्व कुछी मराएगा अरे पेटी किसाधी के अधिए क्या है आगा अचे भाया लाला जी ने लिए रुप्या ने लिया है तो पैसा कितना लिया ना पड़ भीशार बीस हाँ लेकिन इसमें तो लिखा है पचास अजया अच्छाइब फिर वी ना पड़ने दिया उठा अच्छाब ऐसा क्यों हुआ बता सकते हैं अरे अनपड़ा अदमी कागज में क्या लिखा है वो कई से पढ़ेगा उता भरोसे में लोटिया इसलिए तो कहता हूँ के मत बनो ना पढ़ पढ़ो पढ़ो और बनो हाँ पढ़ो तो बोलो हाँ पढ़ अरब आप लोगों में से कौन आगे आ हाँ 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 तो भाई या अब यह बनेंगे नापड़ और आप सब को दिखाएंगे नापड़ की जिन्दगी का एक और हद्सा हाँ ठीक है भाई जाब एक दिन की बात परदेश में रहने वाले भाई का खताया नापड़ के नाम और इसी लिए उसे पढ़ गया हाँ पड़ से काम लेकिन गाउं में एक भी हाँ पड़ ना मिला इसलिए खत लेकर नापड़ बेचारा बेचैन बेसबर जानने को भाई की बहर बचता रहा, बचता रहा, बचता सा झाल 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 वा गंगाजि झारा नहींग वाह गंगा जी तुम सच मुछ बहुत अच्छे एक्टर हो आज नुकर नाटक में तुम्हारी एक्टिंग देखकर मुझे पूरा विश्वास हो गया है कि तुम फिल्मों में जरूर नाम रौशन करोगे और दोस्त मेरा विश्वास डबल हो गया तुम पर आज से मैं तुम् पार्क में मूलटका के बैठेते ना तो अच्छा नहीं लग रहा था क्यों क्या बात हो गई थी कुछ नहीं साधना दीदी वो एक्टिंग स्कूल वालों ने इन्हें अनपड कहकर एड्मिशन देने से इंकार कर दिया और यह हो गये दुखी इस तरह मायूस नहीं होते गं गंगाराम करता है रिजर्वेशन के लिए बोले थे किसका रिजर्वेशन गंगाराम का अब किसका का है गंगाराम बंबाई घूम ले आना अब कहां वापस चला जाया वही मोखरी भलाई है का हुआ जब से गंगा भीया आये हैं पीछे ही पड़े हैं का वापस जाओ का वापस जाओ अभी कौन से खातिर्दारी होई बात को समझती नहीं है और बर बर करती चली जाती है सुनो हमरे पीछे वो तिवारी जी आया तो टिकेट लेके रख लेना और कुछ खाने का हो तो दो एक बात जान लीजिये जी गंगा भीया जब जाएंगे तब जाएंगे आपकी मर्जी से नहीं हाँ कि यह हमरी महरारू गंगा राम को यहां से जाने नहीं देंगे अव हम उसको यहां ठहरने नहीं देंगे ऐसे कौन से अचूब उपाय है कि गंगा राम यहां से चला जाए पूछना पड़ेगा किसी से गंगापुर्टा गंगारा गंगापुर्टा गंगारा एक नंबरी कलाकार है नामी है नोटन की बाज बड़े बड़े सपने वो तेखे जाने माने गाउं समाज कितना भी हो जाए नाव बने नहीं विश्चा बिनकाम कितना भी हो जाए नाम बने नहीं विश्चा बिनकाम पहता है भई गंगाराम गंगापुर्टा गंगाराम गांगा पुर्का गंदारा गंदारा गंदापुर्का गंदारा